Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो बीच बीच में हम टेस्ट भी करते रहते हैं और अपना थ्योरी पोर्शन भी, इससे आपका जो है प्रैक्टिस प्लस आपका रिवीजन दोनों होता रहेगा। आज की जो हमारी क्लास है ज्योग्राफी की, क्लास सेवन्थ की है। अब इसमें कल दो ही चैप्टर बाकी हैं, इसके बाद एक कंप्लीट हो जाएगा, देन हम स्टार्ट करेंगे अपना क्लास एट का। ठीक है, क्लास एट में तो और भी कम चैप्टर्स हैं। और रही बात पॉलिटी की, तो पॉलिटी मुश्किल से आपके सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन का है। अक्टूबर में आपका पूरा सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। हमारे पास पूरा नवंबर होगा रिवीजन के लिए, पैडागॉजी के रिवीजन के लिए। हर एक जो सब्जेक्ट है उसका दोबारा से हम रिवीजन करने वाले हैं। अच्छा, बहुत लोगों को मैं बताना चाहूँगी, आप में से कुछ लोग पूछ रहे थे कि बाकी सब्जेक्ट के भी आप जो है नोट्स दीजिए अपने वन लाइनर नोट्स टाइप के, ताकि वो रिवीजन करने में आसानी हो। तो देखिए, हम सीडीपी का, ईवीएस का और जो आपके नई जो एनसीईआरटी बनी है जो कि ज्योग्राफी का है और प्लस आपका हिंदी का, इसके कुछ जो है एकदम से शॉर्ट एंड कंसाइज नोट इस तरीके का मैं प्रिपेयर कर रही हूँ आप सभी के लिए, ताकि एग्जाम से पहले पूरा डिटेल वाला रिवीजन नहीं हो पाता है तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो अगर आपको चाहिए होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, क्योंकि मैं इस पर काम कर रही हूँ एंड अगर आपको चाहिए होगा तो ये मैं आपको बहुत जल्द ही प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। फिलहाल के लिए जिसने भी सोशल साइंस के नोट्स नहीं लिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, बहुत ही कम प्राइस का है, बट ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आपको सिर्फ CTET में नहीं, K V S, D triple S B, U P TET, super TET सब में काम आएगा। तो नंबर स्क्रीन पे है, आप ले सकते हैं। आज का ये जो टॉपिक है ये है जल। अब वाटर हमारे लिए स्टार्टिंग से ही हम पढ़ते आ रहे हैं, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, तीनों मिलाकर बनाता है बायोस्फीयर। अब ये वाटर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट आप जानते हैं कि इतना सारा पानी होने के बावजूद भी हमें पानी की कमी का हमेशा ही एहसास होगा, होता ही है। और सिर्फ और सिर्फ इसका रीज़न ये है कि जो पानी का एक बहुत बड़ा अमाउंट है ना, वो जो है बहुत ही ज़्यादा सलाइन वाटर है, नमकीन वाटर है, नमकीन पानी है। जैसे आप समुद्र सी वगैरह का आपने वाटर देखा होगा, आप उसे पी नहीं सकते हो, वो हमारे किसी काम का नहीं है। ठीक है, तो हमारे काम का जो पानी है वो बहुत ही कम है। तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर आपको वाटर साइकिल के बारे में बताया गया है। अब ये तो सभी को पता होगा कि जो वाटर होता है नीचे पानी, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि सूर्य के ताप के कारण जब जो नीचे का पानी होता है वो जल वाष्पित हो जाता है, ठीक है, इवेपोरेट हो जाता है। ठंडा होने पर वो जलवाष्प संघनित मतलब कंडेंस्ड होकर जो है वो बादल का रूप ले लेता है। फिर यहाँ से यह वर्षा हिम अथवा सहीम वृष्टि के रूप में नीचे गिरता है। ठीक है, ये देखिए आप फोटो, ये नीचे हमारा पानी है, ये जो है आपका वाष्पीकरण हुआ है इसका, यहाँ पर देखिए वाष्पीकरण होता है, फिर ये ऊपर जाकर कंडेंस्ड हो जा, हो जाता है एंड ऊपर बहुत सारे ड्रॉपलेट्स मतलब बारिश की बूंदें जो है इकट्ठी हो जाती हैं। और जब ये बारिश की बूंदें बहुत सारी हो जाती हैं, ये भारी हो जाता है, भारी होने के कारण ये आपको नीचे जो है प्रेसिपिटेशन मतलब वर्षण बारिश के रूप में हमें देखने को मिलता है। तो वाटर सर्कल तो यही है, फिर से वही प्रोसेस होगा, फिर से वाष्पीकरण होगा, मतलब कि यहाँ पर आप देखो तो वेपराइजेशन होगा, फिर यहाँ पे कंडेंस्ड होगा, फिर यहाँ पे ड्रॉपलेट्स इकट्ठा हो जाएंगे, फिर प्रेसिपिटेशन होगा। तो ये हमने कल पढ़ा था एयर साइकिल और आज हम पढ़ रहे हैं वाटर साइकिल। तो आपने देख लिया कि सेम पानी होता है। अगर आप देखो तो जो आपके जगह का पानी होगा, मान लीजिए आप यूपी में हैं और कहीं हरियाणा में है, तो पानी अलग अलग नहीं है, वही पानी आपको घूम फिर कर एक जगह से दूसरे जगह देखने को मिलता है। बस इनका जो स्वरूप होता है, जो उनका फॉर्म होता है, वो बदलता रहता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि जिस प्रक्रम में जो है पानी है लगातार अपने फॉर्म को बदलता है, अपने स्वरूप को बदलता है और महासागर, वायुमंडल और धरती के बीच में ये चक्कर लगाता रहता है। ठीक है, उसी को हम कहते हैं जल चक्र। तो आपके लिए वाटर साइकिल इंपॉर्टेंट है सिर्फ समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से, अदरवाइज आप वाटर साइकिल से क्वेश्चंस पूछता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये बच्चों वाला हो गया ना टॉपिक आपका। बट ये जो चैप्टर हम स्टार्ट किए हैं जल, आज के इसमें से क्वेश्चंस पूछेगा आपका टाइड से, ज्वार भाटा, लो टाइड, हाई टाइड और आपका जो वेव्स है वहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। हम ओशन करेंट के बारे में पूछ पढ़ने वाले हैं, जो ठंडी जलधारा, गर्म जलधारा, जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके बारे में हम देखने वाले हैं। तो ये चैप्टर ही है आपका बेसिकली वाटर से ही रिलेटेड है। ये सारी चीज़ें हो गई। अब यहाँ पर देखो, ये तो हम क्लास सिक्स में ही पढ़ चुके हैं कि जो अलवण जल है, मतलब जो फ्रेश वाटर है हमारे लिए वो बहुत ही कम है। बेसिकली आपका फ्रेश वाटर आपको नदी से, मतलब रिवर हो गया, जो छोटे मोटे जो ताल होते हैं आपने देखे होंगे, सोते और हिमनद, ये हमारे काम का है। बट जो वाटर का एक अमाउंट है, पानी की कमी नहीं है हमारे पास, बट वो यूज़ करने वाला पानी हमारे लिए कितना है, बहुत कम है फ्रेश वाटर। अब ये महासागर आप देखिए, जो ओशन है, आपने समुद्र का, आप किसी बीच वगैरह पे जाइएगा, अगर आप समुद्र वगैरह जो है गए होंगे तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि पानी जो है कितना नमकीन, मतलब थोड़ा भी अगर मुंह के अंदर जाता है तो बहुत सारा नमक लगता है। ठीक है, वो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो वो महासागर और समुद्र का जो जल होता है ना, वो लवणीय होता है, मतलब बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है, वो सलाइन वाटर है। और इसमें मोस्टली जो है आपको नमक, जिसे हम बोलते हैं सोडियम क्लोराइड, या फिर खाने में उपयोग किया जाने वाला नमक होता है। तो उस पानी में जो नमक है ना, वो हम जो खाने में यूज़ करते हैं वो वाला नमक है, तो वो पानी हम कैसे पी सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेश वाटर जो हमें नदी, ताल या हिमनद से मिलता है, बाकी तो सब कुछ सलाइन वाटर है। ठीक है, ये वैसे हम पढ़ चुके हैं। लास्ट में जब मैं पी वाई क्यूज़ कराऊंगी तो आपको समझ में आएगा कि ये चैप्टर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अब ये जो मैप है एक बार इसको समझ लेते हैं, क्योंकि देखिए हम लोगों ने महासागर पढ़ लिया है, पांच महासागर के बारे में, तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ हैं उसे देख लेते हैं। देखिए ये आपके सामने है, यहाँ पर आपको प्रमुख जो है समुद्र और झील और नदी देखने को मिलेगा। तो ये देखिए, अब इसको डिटेल में पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं। तो जिसने नहीं देखा प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर देखो। अपने बेसिक्स पे जो है ना पकड़ बनाओ। अगर आपकी बेसिक्स जो है बहुत स्ट्रांग है तो आगे के सारे कॉन्सेप्ट आराम से क्लियर होगा। जैसे कि हमने पढ़ा था ओशन के बारे में, प्रशांत महासागर आपका हो गया, उत्तरी अटलांटिक महासागर, दक्षिणी अटलांटिक महासागर, ठीक है, यहाँ पर आपका आर्कटिक महासागर, ये आपका दक्षिणी महासागर, ये हम लोगों ने अपने पहले वाले क्लासेस में पढ़ लिया है जब हम कॉन्टिनेंट के बारे में पढ़ रहे थे। अब यहाँ से आपको कुछ जो यहाँ पर लिखा हुआ है कुछ समुद्र, झील और नदी, वो आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि आप ये फोटोज़ में देखिए, ये आपका दक्षिण अमेरिका है, यहाँ पर आपकी अमेज़न नदी है, ठीक है, ये हमने पढ़ा भी था। ये आप देखो अफ्रीका, जो नील नदी आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था, ये देखिए नील नदी यहीं से बहकर जाती है, ठीक है। यहाँ पर आपकी कॉन्गो नदी हो गई, विक्टोरिया झील भी यहीं पर है, नाइजर नदी अफ्रीका का है, ठीक है, ऑरेंज नदी। तो ये आपको मैप वगैरह थोड़े बहुत देखने चाहिए क्योंकि इसमें से कुछ भी पूछ सकता है और अगर आप मैप के थ्रू समझेंगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। यहाँ पर ऊपर आप देखिएगा उत्तर अमेरिका में, तो यहाँ पर आपको ग्रेट बियर झील, ठीक है, ग्रेट स्लेव झील, विनिपेग झील, सुपीरियर झील, ह्यूरान झील, ये मिसिसिपी नदी, ये सब कुछ किसका है, उत्तर अमेरिका का, ठीक है। तो बेसिकली आपसे पूछ पूछ सकता है कि जो है ह्यूरान झील जो है वो किस कॉन्टिनेंट में है, क्योंकि ये तो कॉन्टिनेंट का हिस्सा हो गया, ये आपका प्रशांत महासागर हो गया, ये उत्तर अटलांटिक महासागर हो गया, अफ्रीका का जैसे मैंने आपको बताया। सेम उसी तरीके से आप एशिया का भी याद रख सकते हैं। या ये देखिए ब्रह्मपुत्र नदी, गंगा नदी, ठीक है, ये हमारा प्यारा भारत, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे अरब सागर है, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, और ये अफ्रीका का हो गया। उसके बाद आप नीचे थोड़ा देखिएगा, ये देखिए ऑस्ट्रेलिया। कॉन्टिनेंट्स के भी आपको याद रखना है क्योंकि हम अगर पढ़ रहे हैं महासागर और कॉन्टिनेंट्स, तो कौन कौन से समुद्र हैं, कौन कौन से झील है, कौन कौन सी नदियाँ इनके आसपास में है, कौन सी नदी किस कॉन्टिनेंट से होकर निकलती है, ये आपको सारी जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है तो यहाँ पर है डर्लिंग नदी, ठीक है। और ये तो आपको पता ही है कि क्वेश्चन का आंसर जरूर जो मैं पूछ रही हूँ, क्योंकि मैं आपको पढ़ा पहले पढ़ा चुकी हूँ कि वो कौन सा कॉन्टिनेंट है जहाँ से हमारा कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा, तीनों की तीनों रेखाएं जाती हैं। देखती हूँ इसका आंसर कौन करता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ आपको याद नहीं करना है, बस याद रखना है अमेज़न नदी किस कॉन्टिनेंट में है, उत्तर अमेरिका में क्या है, अफ्रीका में कौन कौन सी नदियां हैं, ये सारी नदी हो गई, एशिया में कौन सी है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में कौन सी है, बस इतना ध्यान रखना। और देखो अभी हम पढ़ रहे हैं कि जो ओशन है, समुद्र है, महासागर है, पानी काफ़ी ज़्यादा नमकीन होता है, सॉल्टी होता है, हम उसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो ये जो लवणता है, ये जो सॉल्टी है, जो नमक है, वो एक इसको इसको मापा भी तो गया है ना साइंटिफिक तरीके से भी, तो एक हज़ार ग्राम जल में जो मौजूद जो नमक की मात्रा होती है वो महासागर की औसत जो लवणता होती है, जो सॉल्टी एक तरीके आप सलाइन बोल सकते हो, वो थर्टी फाइव पीपीटी मतलब थर्टी फाइव भाग प्रति हज़ार ग्राम है। ये फैक्चुअल चीज़ है, आपको याद रखना है, इसे आप भूलना मत। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो लवणता होती है एक हज़ार ग्राम जल में जो मौजूद नमक की मात्रा होती है, तो उसमें कितना जो है ग्राम जो है उसमें बेसिकली कितना भाग जो है प्रति हज़ार ग्राम औसत लवणता होती है, तो वो होती है महासागर की औसत लवणता थर्टी फाइव। ये नंबर मत भूलिएगा, थर्टी फाइव पीपीटी मतलब थर्टी फाइव भाग प्रति हज़ार ग्राम, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछा हुआ है। दूसरा आपको पता है कि जो एक हमारे पास डेड सी है, अब डेड सी का मतलब ये नहीं कि नदी मर चुका, महासागर मर चुका है, समुद्र मर चुका है। डेड सी हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है इतना ज़्यादा नमक की मात्रा होती है ना कि आपको अगर तैरने भी नहीं आता है तो भी आप उसमें आराम से फ्लोट करोगे, आप डूबोगे नहीं, सिर्फ और सिर्फ नमक की मात्रा की वजह से, क्योंकि वो उसको बहुत ज़्यादा सघन बना देता है, ठीक है।
तो ये सेम चीज़ पूछा हुआ है और ये कहाँ पर है? इजराइल का। इजराइल का जो मृत सागर है, डेड सी है, उसमें 340 ग्राम प्रति लीटर जो है नमक है, सलाइन है, वो सॉल्टी है, ठीक है। कितना है? 340। और जो स्विमर्स होते हैं वो इसमें आराम से तैर सकते हैं, क्योंकि नमक की जो अधिकता होती है, मान लीजिए किसी पानी में नमक बहुत ज़्यादा है तो उसको बहुत ज़्यादा डेंस कर देगा, बहुत ज़्यादा सघन बना देगा। तो बेसिकली आपको नहीं आ रहा है तैरने, आपको स्विमिंग नहीं आती है, तो अगर आप यहाँ पर इजराइल के डेड सी में जाएंगे ना तो आप डूबोगे नहीं, आप ऊपर ही फ्लोट करोगे, जस्ट बिकॉज ऑफ सलाइन, ठीक है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कितना है, 340 ग्राम प्रति। अब ये जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ ये सिर्फ इसलिए नहीं, बार बार मैं इसलिए बताती हूँ क्योंकि ये सारे पॉइंट्स पूछे हुए हैं और एनसीईआरटी में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ से क्वेश्चंस 100% आएगा। अब ये तो हम सब कुछ पढ़ चुके हैं, पहले भी पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई जो भाग है वो वाटर से ढका हुआ है, और यदि धरती पर थल की अपेक्षा जल अधिक है तो अनेक देशों में जल की कमी का सामना क्यों करना पड़ता है। रीज़न यही है ना कि यूज़ करने वाला पानी बहुत कम है, बाकी तो सब कुछ नमक वाला ही पानी है, जो कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अब देखो महासागर जो कि हमारे किसी काम का नहीं है, 97.3, बर्फ छत्रक ये भी हमारे काम का नहीं है। अब भूमिगत जल वो कितना कम है, जीरो जीरो पॉइंट सिक्स एट है, तो कमी तो होगी ही, ऑब्वियस ही बात है। झीलों का जो फ्रेश वाटर है वो भी कितना है, जीरो जीरो पॉइंट में है। तो जो चीज़ हमारे काम की है, जैसे कि मान लीजिए पानी जो अमाउंट ज़्यादा है वो इतना ज़्यादा है और हमारे किसी काम का भी नहीं है, बाकी के सारे देखिए आप जीरो जीरो पॉइंट में है। तो बेसिकली पानी की इसीलिए दिक्कत है। भले से हमारा अर्थ जो है वो ब्लू प्लेनेट है, नीला ग्रह हम इसे कहते हैं क्योंकि पानी ही पानी है, बट वो पानी का कुछ हिस्सा ही हमारे काम का है, ठीक है। उसके बावजूद भी लोगों को पानी की वैल्यू नहीं पता है, लोग ऐसे ही पानी जो है बर्बाद करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, ये सब कुछ आपको नहीं पढ़ना है, अगर आप खुद से नोट्स बना रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है। अब ये देखिए, यहाँ से जो पूछता है क्वेश्चन कि विश्व जल दिवस कब हम मनाते हैं, 22 मार्च, याद रख लो 22 मार्च। अब ये आप देखिए प्रशांत महासागर है। अच्छा, अगर आप बीच वगैरह पे जाएंगे तो उसके साइड में जो, जो ये वाला एरिया होता है, जो लैंड वाला एरिया होता है, आप उस पर ऐसे बिना नंगे पैर चलिएगा तो काफ़ी अच्छा सा फील होता है। और वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि समुद्री तट पर अगर आप नंगे पैर चलते हो तो बहुत ही अच्छा फील होता है, जादुई सी फील होती है, क्योंकि यहाँ का जो मिट्टी होता है वो बहुत ही नम सा होता है, ठीक है, ठंडी ठंडी हवा चलती है, समुद्री पक्षी होते हैं, और वायु में भी आपको एक लवड़ी, क्योंकि नमक ही नमक है तो उस तरीके की स्मेल आती है। लहरों, जो लहर है यहाँ पर आप देखिएगा, जो वेव्स होती हैं, जो तरंग होती हैं, लहर होती हैं, आएंगी जाएंगी। अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग है, आपने देखा होगा कई बार हम इसमें बॉल फेंक दें या किसी की चप्पल चली जाती है तो कुछ लोग दौड़ने चले जाते हैं पकड़ने के लिए, बट वो चप्पल वापस अपने आप आ जाती है। क्यों? क्योंकि जो तरंग जाती है फिर वो वापस आती है। अगर आपने बॉल फेंका तो वो एक बार वेव्स के साथ जाएगी, फिर वो वापस आ जाएगी आपके ही पास, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि काफ़ी अच्छा लगता है ताल एवं झील के शांत जल के विपरीत। अब देखो ताल हो गया, आपने झील के पानी देखे होंगे, वो हमेशा एक समान रहते हैं, एकदम उनके उतना मूवमेंट नहीं होता है। बट ये जो समुद्र का पानी है ना, ये हमेशा ही मूवमेंट होता हमेशा ही इसमें मूवमेंट होता है। महासागरीय जो जल होता है वो हमेशा ही गतिमान रहता है और यह कभी भी शांत नहीं रहता है। महासागरों की गतियों को हम इस प्रकार वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे कि तरंग, ज्वार भाटा और धाराएं। मतलब कि जो हमारे ये जो महासागर है इसमें कौन कौन सी मूवमेंट होती हैं। एक तो तरंग, वेव्स होती हैं जो कि समुद्र के ऊपरी सतह पे होगा। वेव्स आपने देखा होगा, पानी जो हवा जैसे चलेगी, मान लीजिए हवा थोड़ी स्लो चल रही है तो जो तरंगे उठेंगी, जो वेव्स उठेंगी वो स्लो उठेंगी। अब हवा जो है बहुत तेज बह रही है तो जो तरंगे हैं वो बहुत ही तेज जो है आएंगी जाएंगी। ज्वार भाटा, लेकिन हाँ जो ये तरंग होती हैं, जो वेव्स होती हैं, वो समुद्र का जो ऊपरी वाला जो वाटर का जो लेवल होता है ना उसके ऊपर होता है। अब ये जो ज्वार भाटा है जिसे हम बोलते हैं टाइड, ये जो है राइज एंड फॉल होता है, मतलब वाटर लेवल ऊपर नीचे होगा, ऊपर नीचे, ये इस तरीके से होगा, ठीक है, इसे हम बोलते हैं टाइड। धाराएं क्या होती हैं? ओशन करंट, अभी मैं आपको बताऊंगी ओशन करंट क्या होता है। इक्वेटर के साइड से जाएंगे, फिर पोल्स के साइड से आएंगे, ये अभी हम देखेंगे डिटेल में। तो बेसिकली आपको ये याद रखना है कि जो महासागर में जो गतियां होती हैं, मूवमेंट होता है, जिसे हम तरंग बोलते हैं, टाइड बोलते हैं एंड करंट बोलते हैं, ठीक है। ये प्रशांत महासागर या फोटो देख सकते हो। अब ये देखिए, अभी मैं आपको तरंग की एक वीडियो भी दिखाने वाली हूँ। पहले आप यहाँ पर देखिए, सेम वही सारी चीज़ें लिखी हैं। जब समुद्री सतह पर, याद रखिएगा, जब समुद्री सतह की बात हो रही है, मतलब लेवल की बात हो रही है, वहाँ पर हवा बहेगी तब जो है आपको वेव्स देखने को मिलेगा। जितना तेज हवा बहेगा वेव्स उतनी ही बड़ी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही खतरनाक हवा चल रही है तो वेव्स बहुत ही खतरनाक आपको देखने को मिलेगा, मतलब बहुत ही बड़े बड़े वेव्स आएंगे। और कई बार जो है समुद्र का पानी में कम मूवमेंट होता है क्योंकि हवा उतनी तेज नहीं होती है, ठीक है। वही एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है गेंद का कि अगर आपने बॉल जैसे ही पानी में गया तो आपको उसको पकड़ने की जरूरत नहीं है, वो वेव्स, वो पानी जाता है आता है, जाता है आता है, जैसे ही बॉल आपका गया वो दोबारा से आपके आपके पास आ जाएगा, ठीक है। गेंद जो है तरंगों के ही साथ, क्योंकि वेव्स तो हमेशा ही होता है, ऐसा तो है नहीं कि बाकी नदी और तालाब के जैसे इनके पानी एकदम से शांत होते हैं, इसमें तो हमेशा ही कंटिन्यूस मूवमेंट होता है, ठीक है। जब महासागरीय सतह पर जल जो है वो लगातार उठता है और गिरता है तो इसे ही हम कहते हैं तरंग। बट ध्यान दीजिएगा, ये महासागरीय सतह की बात हो रही है, मतलब वाटर लेवल, जो समुद्र का जो वाटर लेवल है उसके ऊपर जो है वाटर उठेगा गिरेगा, राइज एंड फॉल होगा, तो उसे हम कहेंगे वेव्स, ठीक है। यहाँ पर देखिए, जब तूफान वगैरह आता है तो वहाँ पर बहुत ही तेज़ हवा चलती है और उस वजह से बहुत ही खतरनाक वेव्स देखने को मिलते हैं। और कई बार आपने देखा होगा कि आप बैठे हैं, चुपचाप बैठे हैं, आपके पानी आ रहा है, आपको पैर, आपके पैरों को टच कर रहा है, फिर वापस चला जा रहा है। और जब बहुत तेज़ वेव्स आती हैं तो आपके पैरों को ही टच नहीं करेगा, सीधा पूरा डुबा जा, डुबा देगा। आसपास के जितने भी एरिया हैं वो सब कुछ उसमें तहस नहस हो जाते हैं, बहुत खतरनाक विनाश हो जाता है। और समुद्र के, समुद्र में मान लीजिए भूकंप आ रहा है, अर्थक्वेक, ज्वालामुखी जो है, ज्वालामुखी फूट गया है या फिर लैंडस्लाइड हो चुका है उस पानी के अंदर। अब ऐसा तो नहीं है ना कि समुद्र के अंदर ज़मीन नहीं है, समुद्र के अंदर भी तो ज़मीन है, वहाँ पर भी तो अर्थक्वेक आएंगे, वहाँ पर भी तो ज्वालामुखी होगी, वहाँ पर भी तो लैंडस्लाइड आएंगे। इसके वजह से भी जो महासागरीय जल है काफ़ी अधिक जो है डिस्प्लेस हो जाता है और इसी के कारण जो है पंद्रह मीटर तक की ऊंचाई वाला बहुत ही खतरनाक वेव्स देखने को मिलेगा। अब सोचिए पंद्रह मीटर, इसका मतलब आसपास के जो भी बिल्डिंग्स होंगे वो सब कुछ उसमें डूब जाता है और हम उसी को कहते हैं सुनामी। सुनामी कुछ अलग नहीं है, सुनामी वही है ना कि भूकंप आ रहा है, ज्वालामुखी हो रहा है, वाटर के नीचे लैंडस्लाइड आ रहा है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा पानी डिस्प्लेस हो रहा है। देन पंद्रह मीटर की ऊंचाई वाला जो है आपको खतरनाक वेव्स देखने को मिलेंगे और उसमें सब कुछ तहस नहस हो जाता है, जिसे हम कहते हैं सुनामी। अगर मैं आपको बोलूं कि अब तक का सबसे जो विशाल सुनामी है वो एक सौ पचास मीटर, अब आप सोचिए एक सौ पचास मीटर कितना हो सकता है, एक बार आप एज्यूम कीजिएगा एक सौ पचास मीटर गया था। और ये तरंगे सेवन हंड्रेड किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक की गति से चलती हैं, इतनी फास्ट चलेंगी। दो हज़ार चार की सुनामी से भारत का जो कोस्टल एरिया था ना उसमें काफ़ी ज़्यादा विनाश हुआ था। सुनामी के बाद अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में जो इंदिरा पॉइंट है वो पूरी तरीके से डूब गया था। ठीक है, पाँच मीटर सात मीटर, ये तो सीधे एक सौ पचास मीटर गया था, तो एक सौ पचास मीटर और इसकी रफ्तार देखिए, मतलब आने की स्पीड सेवन हंड्रेड किलोमीटर है। ठीक है, तो काफ़ी खतरनाक होते हैं, इनके वजह से जो आसपास के जो एरिया हैं वो सब कुछ तहस नहस हो जाता है। एक बार मैं आपको वेव्स दिखाना चाहूँगी। देखिए आपके सामने मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ, ये वेव्स जो है समुद्र की सतह पे हो रहा है। सतह का मतलब कि देखिए, ये देखिए आ रहा है जहाँ पानी फिर वापस जा रहा है। आप ये देख सकते हैं जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, तरंग जो है ऊपर हवा की वजह से ही होती हैं, पानी आता है वापस जाता है, राइज एंड फॉल होगा बट वो समुद्र की सतह पे होगा और इसी को हम बोलते हैं वेव्स। कंटिन्यूअस आती है, जितनी तेज हवा बहेगी उतनी तेज आपको वेव्स देखने को मिलता है। ठीक है, और यही जब वेव्स काफ़ी बढ़ जाती है, सेवन हंड्रेड किलोमीटर के प्रति से आती है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें नुकसान भी होता है। जो हमें पढ़ना है वो पढ़ना है टाइड के बारे में। देखो हमने वेव्स पढ़ लिया, महासागर के अंदर जो मूवमेंट है हमने तरंग पढ़ लिया, अब हम हमें पढ़ना है टाइड्स मतलब ज्वार भाटा, उसके बाद से हमें पढ़ना है करेंट मतलब जिसे बोलते हैं धाराएं। अब ये ज्वार भाटा क्या है, टाइड क्या है, तरंगे क्या है, समुद्र की सतह पे हो रहा है और उसकी वजह से वाटर का जो है राइज एंड फॉल हो रहा है। बट ये जो टाइड्स होते हैं वो दिन में दो बार होगा, दिन में दो बार नियम से महासागरी जो जल है वो उठेगा और गिरेगा। अभी समुद्र की सतह पे नहीं हो रहा है, मान लो ये समुद्र का पानी है पूरा, अब ये दिन में कितनी बार होगा, दो बार होगा। अब ये महासागरी जल है वो पूरी तरीके से एक बार ऊपर उठेगा बहुत तेजी से, फिर वो नीचे आएगा, फिर पूरा का पूरा पानी ऊपर उठेगा, पूरा का पूरा पानी नीचे आएगा। और जो वेव्स थे वो क्या था, वेव्स ये जो समुद्र की सतह पे जो पानी है तो ये पानी में जो है राइज एंड फॉल होंगे, ठीक है, ऊपर बट ये पूरा नीचे से ऊपर आएगा, वो भी दिन में दो बार। तो जो जल का उठना और गिरना है वही होता है हमारा टाइड, ज्वार भाटा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जो वेव्स होती हैं वो समुद्र की सतह पे होगा, बट जो ज्वार भाटा होता है ये पूरा का पूरा महासागरीय जल उठेगा गिरेगा, उठेगा और गिरेगा, जिसे हम कहते हैं टाइड्स। ये मैं आपको बार बार इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। जब बहुत सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर जल तट के बड़े हिस्से को डुबो देता है तो हम उसे कहते हैं ज्वार। अच्छा देखिए, आपने कई बार देखा होगा समुद्र वगैरह के किनारे कई बार जो है पानी का लेवल बहुत ही, मतलब पानी रहेगा ही नहीं, बहुत दूर होगा, और कई बार जो बहुत तेज़ी से उठेगा और पूरे के पूरे हिस्से को डुबो देगा, तो उसे हम बोलते हैं ज्वार, ठीक है। जब जल अपने निम्नतम स्तर तक आ जाता है और तट से पीछे चला जाएगा, मतलब आपके पास पानी है ही नहीं, वो तट से पीछे चला गया है, तो उसे हम कहते हैं भाटा। एक होता है हमारा हाई टाइड और दूसरा होता है हमारा लो टाइड। तो हाई टाइड आपका क्या है, हाई टाइड में पूरा जो है जल ऊपर उठेगा और सब आसपास के सारे हिस्से को डुबो देगा, ठीक है, मतलब तट के बड़े हिस्से को। हाँ, आसपास का मतलब ये नहीं कि बिल्डिंग्स डुबो दे रहा है, दुकान नहीं। यहाँ पर देखिए, ये आप बैठे हुए हैं आराम से चिल कर रहे हैं, ठीक है। ये समुद्र है, ये समुद्र का पानी है। अभी जो है यहाँ पर आपको पानी नहीं दिख रहा है क्योंकि जल जो है अपने निम्नतम स्तर पे है और वो तट से पीछे चला गया है, तो उसको हम लोगों ने लो टाइड बोल दिया। बट यहाँ पर आप आराम से चिल कर रहे हो और अचानक से पानी आया और ये जो पूरा तट का है ये सबको क्या कर दिया, डुबो दिया, तो इसे हम बोलेंगे हाई टाइड। बहुत ही सिंपल है, बस ध्यान रखना कि जल का पूरा का पूरा जो है ऊपर उठेगा गिरेगा, और ये दिन में दो बार होगा, दिन में दो बार ये नियम से होगा, ठीक है। तो ये हो गया ज्वार भाटा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, ये क्यों पानी ऊपर उठ रहा है नीचे गिर रहा है, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। अभी आप पढ़ रहे हैं, आपके हाथ से पेन नीचे छूट, पेन गिरा तो ऐसा नहीं कि वो हवा में लटका रहेगा, वो नीचे चला जाएगा। क्यों? क्योंकि अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसको अपनी तरफ क्या कर रहा है, पुल कर रहा है, इस वजह से। तो कहीं ना कहीं इसमें भी कुछ ना कुछ होगी टेक्निक, तभी तो पानी उठ रहा है गिर रहा है, कहीं पे पूरा जो है पानी आपको तट के पूरा उस पूरे हिस्से को डुबो दे रहा है, कहीं पर वो तट से पीछे चला जा रहा है। तो इसमें एक ग्रेविटेशनल फोर्स काम करते हैं जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको ये समझना चाहिए। देखिए ये आपका लघु ज्वार भाटा है, लो टाइड है, ये आपका हाई टाइड है। अच्छा, लो टाइड कब होता है? जब यहाँ पर आपको ये अर्थ है, ठीक है, ये आपका मून है, ये सन है, ये जब अल्टरनेट पोजीशन पे होंगे, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, तब जो है आपको बहुत ही कम जो है देखने को मिलेगा, मतलब इसे हम बोलते हैं लो टाइड। अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। बट जो हाई टाइड कब होगा, यहाँ पर देखिए जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी तीनों एक ही सीध में होंगे तब जो है हाई टाइड देखने को मिलेगा, मतलब पानी का जो लेवल है वो पूरा तट तक आ जाता है, ठीक है। इसको डिटेल में समझने के लिए यहाँ पर देखिए सेम वही चीज़ लिखी हुई है। सूर्य और चंद्रमा के, सूर्य है चंद्रमा है, ये हमने स्टार्टिंग में ही देखा है कि जो सन है उसके चारों तरफ जो अर्थ है वो रिवॉल्व करता है, ठीक है। इसके पहले वाली क्लास सोलर सिस्टम में भी हमें हमने सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं। तो सूर्य और चंद्रमा का जो शक्तिशाली जो, ये देखिए ये आपका सूर्य है और ये चंद्रमा है, ठीक है। सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। जब पृथ्वी का जो जल है, मान लीजिए पानी आ, हमारा अर्थ पे लिथोस्फीयर है, मिट्टी वगैरह को तो अट्रैक्ट नहीं करेगा, बट जो पानी है फ्लूइड है, और जब वो उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा तो जो वाटर है वो काफ़ी बल्ज हो जाता है। ये जो आपको हिस्सा दिख रहा है ना, ये वाटर बल्ज हो जाता है, मतलब चंद्रमा के साइड में, यहाँ पर देखिए, ठीक है। तो इस साइड में आपको पूरा जो है तट के हिस्से तक पानी होगा, वहीं दूसरे साइड में आपको जो पानी, समुद्र का पानी जो है वो तट के पीछे चला जाएगा, सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण। तो वही सेम चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है कि सूर्य और चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। जब पृथ्वी का जो जल है, ये हमारा पृथ्वी है, इसका जो जल है वो चंद्रमा के निकट होता है, ये चंद्रमा के निकट होता है, उस समय जो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल है, ये देखिए चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण बल से जो जल है वो अट्रैक्ट होगा, मतलब वो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण अभिकर्षित होता है, जिसके कारण उच्च ज्वार देखने को मिलते हैं, हाई टाइड्स देखने को मिलेगा, ठीक है। और पूर्णिमा और अमावस्या के दिन में सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक ही सीध में होते हैं। ये देखिए पूर्णिमा और अमावस्या के दिन पे सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी ये तीनों एक ही सीध में होते हैं, और अगर तीनों एक ही सीध में है तो ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण जो है पानी जो है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होगा, और इस वजह से यहाँ पर आपको हाई टाइड्स देखने को मिलेंगे, जिसे हम वृहत ज्वार भी कहते हैं, ठीक है, वृहत ज्वार भाटा। बेसिकली बस आपको ध्यान रखना है, जब सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी तीनों एक ही सीध में होंगे तो वहाँ पर वृहत ज्वार भाटा मतलब हाई टाइड्स देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरा इसका एक और पोजीशन है, यहाँ पर तो ये तीनों सेम जो है एक पोजीशन में है, जिसको हमने बोल दिया वृहत ज्वार। लेकिन जब चांद अपने प्रथम और अंतिम चतुर्थांश में होता है तो चांद एवं सूर्य का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो विपरीत दिशाओं से महासागरीय जल पर पड़ता है, ठीक है। परिणाम स्वरूप आपको निम्न ज्वार भाटा देखने को मिलेंगे, उसे हम बोलते हैं लो टाइड। ये देखिए यहाँ पर आप देखो, ये जो अल्टरनेट में है चंद्रमा और सूर्य, तो और विपरीत बल भी लग रहा है, तो यहाँ पर आपको लो टाइड्स देखने को मिलता है, ठीक है। ये भी हमने पढ़ लिया है। तो बस आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है कि पूर्णिमा और अमावस्या के दिन में सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक ही सीध में होते हैं, इस वजह से जो है हमको हाई टाइड्स देखने को मिलता है, और इसी को हम बोलते हैं, आई थिंक इंग्लिश में हम इसे बोलते हैं स्प्रिंग टाइड, ठीक है। लेकिन जब चांद जो है वो यहाँ पर देखिए अपने प्रथम, मान लीजिए क्वार्टर क्वार्टरली होता है, प्रथम में या फिर अंतिम चतुर्थांश में होता है, तो चांद, ये देखिए चांद और सूर्य, ठीक है, इसका जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो विपरीत दिशाओं से महासागरीय बल पर लगेगा, और इसलिए आपको यहाँ पर लो टाइड्स देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है ना कि जैसे लो टाइड्स है तो वाटर बल्ज यहाँ पर देखो, अगर हाई टाइड्स है तो जो वाटर का हिस्सा है ऐसा नहीं कि वो खींच के चला जाता है, नहीं, वो एक हिस्से में बहुत ज़्यादा बल्ज ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सेम यही चीज़ होता है, दूसरे हिस्से में कम होता है, ओके। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली हैं। अच्छा एक चीज़ और है, ये जो हाई टाइड्स आते हैं ना, इसके काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज हैं। ये आपको जो है नेवी नेविगेशन में काफ़ी हेल्प करता है, नौ संचालन में। आपने देखा होगा जो गेट वगैरह आता है, गेट यहाँ पर लगा होता है, और जब एक ही बार पानी आता है तो पानी अंदर चला जाता है और गेट जो है यहाँ पे बंद कर दिए जाते हैं। फिर जब यहाँ से नाव को लेकर जाना होता है तो ये गेट खोल देते हैं और बहुत तेज़ से पानी यहाँ से निकलेगा, तो नाव संचालन में भी काफ़ी हेल्प होता है, नेविगेशन में भी काफ़ी हेल्प होता है। और जब ये हाई टाइड्स आएंगे, बहुत तेज़ी से पानी आता है, तो बहुत सारी मछलियाँ जो हैं वो किनारे आ जाती हैं और उनको पकड़ना भी काफ़ी आसान हो जाता है, ठीक है। तो ये हाई टाइड्स के बेनिफिट हैं।
वही सेम चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो हाई टाइड्स हैं नेविगेशन में काफ़ी हेल्प करता है और जहाज़ को आराम से बंदरगाह तक पहुँचा देगा। मैंने आपको जो एग्जाम्पल दिया, हाई टाइड से मछली पकड़ने में भी काफ़ी हेल्प होता है क्योंकि मछलियाँ जो हैं किनारे आ जाती हैं। ठीक है, चलिए। अच्छा, जो हाई टाइड्स होते हैं आपने देखा होगा उससे जो है बिजली जो उत्पन्न करना वो भी काफ़ी आसान हो जाता है। देखो, कुछ स्थानों पर ज्वार भाटे से होने वाले जल के उतार चढ़ाव, जल का उतार चढ़ाव का उपयोग जो है वो विद्युत उत्पन्न मतलब इलेक्ट्रिसिटी जो है उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। बेसिकली बस आप इतना ध्यान रखना कि हाई टाइड्स और लो टाइड्स इसके क्या डेफिनेशंस हैं। तो ये फोटोज़ के थ्रू भी आप आराम से समझ गए होंगे, तीनों एक ही सीध में होंगे तो हाई टाइड्स होगा। और चंद्रमा और जो अपने जो है जब चंद्रमा अपने प्रथम और अंतिम चतुर्थांश में होगा तो जब इस पे ऑपोजिट दिशाओं से जो है बल लगेगा तो यहाँ पर आपको लो टाइड्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए अब इसके बाद से जो दूसरा हमारा है महासागरीय धाराएं, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है बट बहुत ही आसान है। देखो इसको पहले एक बार मैं आपको समझा देती हूँ। ओशन करंट, महासागरीय धाराएं जो है वो निश्चित दिशा में महासागरीय सतह पर नियमित रूप से बहने वाली जल की धाराएं हैं। अब ये कुछ करंट ऐसा लगने वाला करंट नहीं है, ठीक है। महासागरीय धाराएं जो है वो गर्म या ठंडी हो सकती हैं। सामान्यतः जो गर्म महासागरीय धाराएं हैं ये आपका भूमध्य रेखा है। अब भूमध्य रेखा वाला जो एरिया होता है मैंने आपको पढ़ाया है टॉरिड जोन होता है, क्योंकि सन की रेज यहाँ पर डायरेक्ट पड़ती हैं। तो जो गर्म महासागरीय धाराएं हैं वो यहीं पर उत्पन्न होंगी, ऑब्वियस ही बात है, यहाँ पे सन की रेज आ रही है तो भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती हैं और ये ध्रुवों की तरफ बहती हैं। तो जो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ बहती है उसे हम बोलते हैं गर्म महासागरीय धारा, गर्म महासागरीय धारा। और ये जो पोल्स हैं काफ़ी ठंडा होता है यहाँ पर, और जो पोल्स से भूमध्य रेखा की तरफ आती हैं उसे हम बोलते हैं ठंडी महासागरीय। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। तो ये हो गया आपका। तो जब गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती हैं और ध्रुवों की तरफ जाती हैं, ठीक है, और जो ठंडी महासागरीय धाराएं हैं वो पोल्स से ध्रुवों के इक्वेटर की तरफ आती हैं। ठीक है, ये देखिए ठंडी धाराएं ध्रुव या फिर हाई एल्टीट्यूड से, क्योंकि ये 90 डिग्री होता है तो हाई एल्टीट्यूड से ये उष्णकटिबंधी या फिर निम्न अक्षांश की मतलब जीरो डिग्री की ओर प्रभावित होती हैं। अब एक दो ही पूछा पूछेगा आपके सिलेबस में, वही दो पॉइंट्स हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं पूछता है। देखिए नाम याद रखिएगा, जो लेब्राडोर है वो आपकी शीत जलधारा है। लेब्राडोर नाम याद रखना, देखने में तो बड़ा खतरनाक सा नाम लग रहा है बट ये शीत जलधारा होती है। और गल्फ स्ट्रीम नाम से ही क्लियर है, गल्फ मतलब गर्म जलधारा, यही दो चीज़ें पूछती हैं। महासागरीय धाराएं किसी क्षेत्र के तापमान को प्रभावित करती हैं। गर्म धाराओं से स्थलीय सतह का जो तापमान है, जहाँ पर गर्म पानी है वहाँ पे ऑब्वियस ही बात है कि टेम्परेचर गर्म होगा। और जहाँ पर गर्म और ठंडा पानी मिलता है, ठंडी के समय में आपने देखा होगा आप एकदम गर्म पानी से तो नहाएंगे नहीं, पूरी बॉडी जल जाएगी, तो हम क्या करते हैं थोड़ा सा पानी मिला लेते हैं ठंडा और पानी एकदम गुनगुना कर देते हैं, तो काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है हमारे लिए। तो जहाँ पर गर्म धारा और जो ठंडी जलधारा ये दोनों पानी मिलेंगी ना, वहाँ पर फिशिंग जो है काफ़ी, मछलियाँ जो है वहाँ पे अच्छा खासा अंडा देती हैं और बेसिकली वो मत्स्य फिशिंग के लिए काफ़ी अच्छा क्षेत्र माना जाता है पूरे विश्व भर में। ठीक है, और जापान के आसपास और उत्तर अमेरिका के पूर्वी तट इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। अब डेफिनेशन से आपको उतना अच्छे से क्लियर नहीं होगा, फोटोज़ देखिए, ये देखिए, ये आपका इक्वेटर है, ये आपका 90 डिग्री है जिसे हम बोलते हैं हाई एल्टीट्यूड। अच्छा, गर्म जो महासागरी जो जलधारा है वो आपका इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगी, इक्वेटर से ध्रुवों की तरफ। क्यों? क्योंकि ये वाला जो एरिया है गर्म है, इक्वेटर यहाँ पे हमारी सन की रेज आती है, इक्वेटर पे डायरेक्ट पड़ती है, और ये आपका टॉरिड जोन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर सन की रेज आती रहेगी तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है गर्मी ज़्यादा पड़ेगी, तो यहाँ का जो पानी है वो इक्वेटर से ध्रुवों की तरफ जाएगा, जिसे हम बोलेंगे गर्म जलधारा, गर्म महासागरी जलधारा। सेम उसी तरीके से जो हमने दूसरा पढ़ा था शीत जलधारा, वो ये है। जब जो शीत जलधारा में क्या होगा, ये हाई एल्टीट्यूड है, पोल्स से आएंगे इक्वेटर की तरफ, उसे हम बोलेंगे शीत जलधारा। दो तीन नाम मैं आपको बस बताना चाहूँगी, यहाँ पर आप फोटोज़ में एक बार ध्यान से देखिएगा। ये जो रेड वाला पॉइंट है ये सारे गर्म जलधारा हैं, और ये जो ब्लू वाले हैं वो सारे ठंडे जलधारा हैं, ठीक है। अच्छा, जो मैंने अभी आपको बताई, ये देखिए अयासियो जो धारा है ना वो शीत जलधारा है, और क्यूरोसियो जो है वो गर्म है। तो यहाँ पर जो है ठंडा और गर्म पानी दोनों मिल रहा है, तो यहाँ पर फिशिंग के लिए जो है काफ़ी अच्छा माना जाता है, ठीक है। दूसरा आप यहाँ पर देखो गल्फ स्ट्रीम, ये देखो ये आपका गल्फ स्ट्रीम इक्वेटर से किस साइड में जा रहा है, पोल्स के साइड में, ये हमारी गर्म जलधारा है। दूसरा हमने पढ़ा था लेब्राडोर, ये देखो लेब्राडोर आपकी ठंडी जलधारा है, तो ये पोल्स से आ रही है इक्वेटर के थ्रू, ठीक है। कहाँ से आ रही है, पोल्स से, ये देखिए ध्रुवों से आ रही है इक्वेटर की तरफ। तो जो भी गर्म जलधारा होगा ना वो इक्वेटर्स के पोल्स की तरफ जाएगी, और जो भी ठंडी जलधारा होंगी वो पोल्स से इक्वेटर की तरफ आएंगी। बस इतना क्लियर रखो। वैसे तो बहुत सारे इसमें आपको आगे पढ़ना होगा, बट वो आपके सिलेबस में ही नहीं है। आपके सिलेबस में सिर्फ दो ही हैं, गल्फ स्ट्रीम गर्म है और लैब्राडोर ठंडी जलधारा है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर मैंने आपको सारी चीज़ें समझाने की कोशिश की है। अच्छा, ये एक चीज़ और है कि जहाँ पर गर्म और ठंडी जलधारा मिलेंगी वो फिशिंग के लिए तो अच्छा होगा, और वहाँ पर एक फॉगी फॉगी सा मौसम बन जाता है, बट ये जो है ना यहाँ पर नेविगेशन में काफ़ी दिक्कत होगी, नौ संचालन में बाधा बनती है, ये चीज़ भी याद रखना, ठीक है, कि जब गर्म और ठंडी जलधारा मिलती है तो वहाँ पर नौ संचालन उतना अच्छे से नहीं हो पाता है, वहाँ पे बाधा उत्पन्न होता है, ठीक है। तो एक साइड में फिशिंग के लिए अच्छा है, दूसरे साइड में नौ संचालन के लिए अच्छा नहीं है। तो ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। अपनी साइड से मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है, आपको कितना समझ में आया है प्लीज़ मुझे बताना, और लाइक्स वगैरह तो आप लोग करते ही नहीं हो, अगर मैं ना बोलूँ तो, तो प्लीज़ लाइक्स करें। अब आपको समझ में आएगा कि ये चैप्टर आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। थोड़े ही क्वेश्चंस लाई हूँ, लेकिन इस क्वेश्चन से आपको आइडिया लगेगा कि एक एक क्वेश्चन यहीं से पूछा गया है। 2022 का ये क्वेश्चन है, और देखो यहाँ पर लिखा हुआ है पहले ही टॉपिक से कि जल चक्र में क्या क्या प्रोसेस होता है। मैंने आपको बताया था संघनन जिसे हम कंडेंस बोलते हैं, वाष्पीकरण होता है, इवेपोरेशन होते हैं, फिर आपका प्रेसिपिटेशन मतलब बारिश होता है। ये सूर्य ताप वाली कोई भी चीज़ होती ही नहीं है। तो ए सी डी, बस यही आंसर है।
अगला क्वेश्चन देखो 2014 में पूछा है डेड सी से मृत सागर क्या है। अभी तो हमने पढ़ा इजराइल में है, यहाँ पे आप आराम से फ्लोट कर सकते हो, नमक की वजह से इसको काफ़ी ज़्यादा डेंस बना देता है। तो आखिर में डेड सी है क्या? यहाँ का पानी एकदम से जहरीला है, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर जो है समुद्र जो सभी महासागर और समुद्रों में सबसे अधिक खारा है। एक समुद्र जिसमें उच्च और निम्न ज्वार बहुत बार आते हैं, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। एक समुद्र जिसमें जहाज़ों का चलना खतरनाक है, ये भी नहीं। दूसरा ही ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर पानी जो है डेड सी में नमक की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और इसको बहुत ज़्यादा सॉल्टी बनाता है, और इतना नमक है इसी वजह से यहाँ पर आराम से हम फ्लोट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला आपका 2022 में पूछा है और ये टाइड से रिलेटेड है, ज्वार भाटा के संबंध में क्या सही है। ठीक है, तो सारे ऑप्शंस तो नहीं है, अच्छा इधर है ज्वार भाटा के बारे में, चलो देखते हैं। ये चारों ऑप्शंस हैं ज्वार भाटा के बारे में। पहला लिखा है कि जो निम्न ज्वार है वो नौ संचालन में सहायक होता है, बिल्कुल भी नहीं। हाई टाइड्स, जो हाई टाइड्स को बोलते हैं वृहत ज्वार, ठीक है, वो नेविगेशन में हेल्प करता है, ये बिल्कुल भी नहीं है। महीने में दो बार नहीं, दिन में दो बार आता है, मही दिन में दो बार जो है जल का उठेगा और गिरेगा, तो ये महीना तो गलत है। जब जल अपने निम्नतम स्तर तक आ जाता है तथा तट से पीछे जलाता चला जाता है तो उसे हम कहते हैं ज्वार, ये भी गलत है, उसे हम लो टाइड्स कहते हैं। ठीक है, अगला देखो लिखा है सूर्य व चंद्रमा के प्रबल गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। जी हाँ, यही राइट है। ज्वार भाटा है क्या? सूर्य और चंद्रमा जो है उसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है उसी की वजह से जो हमारा अर्थ है उसकी सतह पे आपको ज्वार भाटा देखने को मिलेगा और वाटर का जो एक हिस्सा है वो काफ़ी बल्ज हो जाता है। ठीक है, तो ये होता है ज्वार भाटा, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा था इसके बारे में क्या सही है, ऑप्शन नंबर फोर। अगला देखिए दो हज़ार इक्कीस में पूछा है, अब आपको समझ में आएगा कि ये चैप्टर आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। ज्वार भाटा के बारे में सही चीज़ बताइए। जब चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में होंगे तब ऊंचे ज्वार आएंगे। मैंने आपको बताया था ना, चंद्रमा, पृथ्वी, सूर्य, ये तीनों एक ही सीध में होंगे तो उस समय आपको हाई टाइड्स देखने को मिलेगा। जी हाँ, एकदम सही है। जब सूर्य और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशाओं से महासागरीय जल पर पड़ता है तब निम्न ज्वार भाटा होता है। ये तो अभी हमने पढ़ा, ये भी सही है। उच्च ज्वार को हम लघु ज्वार कहते हैं, गलत। उच्च ज्वार को हम कहते हैं वृहत ज्वार, जिसे हम स्प्रिंग टाइड भी बोलते हैं, तो ये तो गलत। A and B is right. ठीक है, चलिए 2021 में पूछा है। अगला 2022 में पूछा है और ओशन करंट से पूछा है, महासागरीय धाराओं के बारे में जो चीज़ें लिखी गई हैं बताइए क्या सही है। जिस स्थान पर गर्म तथा ठंडी जलधारा मिलती है वह स्थान मत्स्य क्षेत्र के लिए, फिशिंग के लिए काफ़ी अच्छा होता है, एकदम सही है। उसके ऑपोजिट में नेविगेशन के लिए अच्छा नहीं है, वही लिखा है जहाँ पर गर्म और ठंडी जलधारा मिलेगी वो नौ संचालन में बाधा उत्पन्न करेगी। दोनों के दोनों पॉइंट सही हैं, अभी लास्ट में हमने पढ़ा है। तो आइडिया लग रहा होगा आपको कि आप जो चीज़ें मैं आपको पढ़ा रही हूँ वो कितना इंपॉर्टेंट है, और सीरियसली वीडियोज़ को दो से तीन बार देखा करो।
अगला क्वेश्चन 2022 में फिर से पूछा है कि जो गल्फ स्ट्रीम है वो गर्म जल धारा है और इसमें चलने की प्रवृत्ति क्या है, तो वह इक्वेटर से ध्रुवों की तरफ चलेगा। और अगर यहाँ पे लैब्राडोर लिखता तो पोल्स से इक्वेटर की तरफ, बस दैट्स इट. ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया गल्फ स्ट्रीम क्या होगा, इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन डी ट्रिपल एस बी में भी पूछा है, जो कि आपका एग्जाम होने वाला है आगे। इसमें पूछा था कि लैब्राडोर महासागरीय धाराएं गर्म जल धाराएं, गलत, लैब्राडोर तो ठंडी जलधारा है और गल्फ स्ट्रीम गर्म है, तो ऑपोजिट लिखा है, शीत लिख दिया, दोनों के दोनों गलत हैं, ना तो पहला ना तो दूसरा। ठीक है, तो बस आज का ये जो हमारा टॉपिक है जिसको हम यहाँ पे जो है कंप्लीट कर लिए हैं, सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छे से बताई है। आपको कितना समझ में आया है मुझे कमेंट करके बताना। बाकी मिलते हैं कल। डेली क्लासेस देखो, नोट्स के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज करके ले लो, पढ़ाई अभी से स्टार्ट करो, अभी भी समय है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.